सरकार की इतनी योजनाएं चलती है, फिर भी मुंबई से सौ सवा सौ किलोमीटर पर पालघर में आज भी हमको माल न्यूट्रिशन देखने को मिलता है। इसके लिए सरकार के पास पैसा नहीं है, ऐसा नहीं है, पर वहां पर जब हम माल न्यूट्रिशन का एनालिसिस करते हैं तो आपका आश्चर्य होगा कि 19 साल की मां का पांचवा बच्चा होता है। मां भी माल नरिश्ड होती है और बच्चा भी माल नरिश्ड होता है। अब ये चीजें सरकार की योजनाओं से नहीं बदल सकती। सरकार पैसा प्रोवाइड करेगी, सरकार उसमें पोषण आहार प्रोवाइड करेगी और चार योजनाएं सरकार चलाएगी, लेकिन इसके साथ-साथ एक जो कनेक्ट होता है, आज हमारे गिरीश प्रभुणे जी यहां पर बैठे, पारधियों के लिए सरकार ने कई योजनाएं बनाई, लेकिन योजना यशस्वी नहीं हुई, क्योंकि जब तक इसको ह्यूमन टच नहीं मिलता। और ये ह्यूमन टच कौन दे सकता है? ये ह्यूमन टच दे सकते हैं NGOs, और इन NGOs को मदद कर सकते हैं कॉर्पोरेट्स। और इसलिए मुझे लगता है कि जब हम लोग एक मिशन के रूप में इसको हाथ में लेते हैं तो एक बहुत बड़ा परिवर्तन हम लोग कर सकते हैं। और आज मुझे बहुत खुशी है कि वाई फोर डी ने ऐसे कई इनिशिएटिव्स हाथ में लिए और इन इनिशिएटिव्स के माध्यम से लोगों के जीवन में बदलाव लाने का प्रयास किया। आज हमारे जो कॉर्पोरेट्स हैं वो अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन उनको क्रेडिबल NGOs नहीं मिलते। कई बार ये भी प्रश्न है, कई कॉर्पोरेट्स मुझे कहते हैं कि हमने जिनके साथ पार्टनरशिप की उन्होंने हमारा बंटाधार कर दिया। तो इसलिए क्रेडिबिलिटी वाले पार्टनर्स, जिनको फोटो ऑप वाले NGOs नहीं, जो लोग जाकर काम करना चाहते हैं, ऐसे NGOs. और मुझे खुशी है कि इसी प्रकार के NGOs में आज हमारे यूथ फॉर डेवलपमेंट Y4D का शुमार होता है, समावेश होता है।